जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आगामी लगभग सभी भर्ती परीक्षाएं जिसमें हिंदी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी एग्जाम्स के लिए सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करेंगे इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, निम्नलिखित में से कामदेव का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? बात करेंगे पर्यायवाची शब्द की, तो यहाँ पर शचीपति ये कामदेव का पर्यायवाची नहीं है, जबकि पुष्पधन्वा, मन्मथ और अनंग ये तीनों कामदेव के पर्यायवाची शब्द हैं। क्वेश्चन में नहीं पूछा जा रहा है इसलिए शचीपति हो जाएगा, क्योंकि ये इंद्र का पर्यायवाची है शचीपत। अगला क्वेश्चन, बुढ़ापा में कौन सा प्रत्यय है? बात करेंगे बुढ़ापा में प्रत्यय की, तो बुढ़ापा में आपा प्रत्यय हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। प्रत्यय कहते किसे हैं? ऐसे शब्दांश जो शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं और शब्द के अर्थ में कुछ विशेषता या परिवर्तन लाते हैं, तो ऐसे शब्दों को प्रत्यय कहा जाता है। बात करें प्रत्यय की, तो हिंदी में प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। क्रिया या धातु के साथ जो प्रत्यय जोड़े जाते हैं वो कृत प्रत्यय होते हैं, जबकि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण इत्यादि के साथ जो प्रत्यय जोड़े जाते हैं वो तद्धित प्रत्यय होते हैं। अगला क्वेश्चन, मृगनयन में कौन सा समास है? मृगनयन में समास की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन ये राइट हो जाएगा, कर्मधारय समास। अगर इसका समासी विग्रह करेंगे तो मृग के समान नयन, इस प्रकार इसका समासी विग्रह होगा। बात करेंगे समास की तो इसमें कर्मधारय समास हो जाएगा। इसकी पहचान की अगर बात करें तो इसका समासी विग्रह करने पर के समान है जो दो पदों के बीच में इस प्रकार के शब्द आते हैं वहां पर कर्मधारय समास होता है। बात करें द्वंद्व समास की, तो जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं वहां पर द्वंद्व समास होता है। द्विगु की अगर बात करें तो जिस समास में पूर्व पद संख्यावाची विशेषण हो और समस्त पर मिलकर किसी समूह या समाहार का बोध कराते हो वहां पर द्विगु समास होता है। बहुव्रीहि समास में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, यहाँ पर अन्य पद प्रधान होता है। समास कुल छह प्रकार के होते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन, इनमें से तत्सम तद्भव शब्द कौन सा सही सुमेलित है? बात करेंगे तत्सम तद्भव शब्द की जो सही सुमेलित है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी, क्योंकि ये सभी तत्सम तद्भव शब्द सही सुमेलित हैं। चंचु का चोंच होता है तद्भव, कपाट का किवाड़ होता है तद्भव, कंटक की बात करें तो कांटा होता है तद्भव। ये तीनों सही सुमेलित हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन, संकीर्ण का विलोम होगा। संकीर्ण की अगर बात करें कि संकीर्ण का कौन सा विलोम है इसमें से, तो ऑप्शन ये राइट हो जाएगा विकीर्ण। संकीर्ण का विलोम विकीर्ण होता है, ऑप्शन ये राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दौड़ना किस प्रकार की क्रिया शब्द है? बात करेंगे दौड़ना की तो ये अकर्मक क्रिया हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा अकर्मक। दौड़ना अकर्मक क्रिया शब्द है। वाक्य में क्रिया के साथ में अगर क्या का प्रश्न करें, अगर उसका उत्तर मिले तो वो सकर्मक क्रिया होगी, और अगर उत्तर नहीं मिलता है और उसका प्रभाव कर्ता पर पड़े तो वो अकर्मक क्रिया होती है। यहाँ पर दौड़ना की अगर बात की जाए तो ये अकर्मक क्रिया शब्द है। अगला क्वेश्चन, मैं विद्यालय जाता हूँ, वाक्य में मुख्य क्रिया है। वाक्य में मुख्य क्रिया की बात करेंगे तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, जाता। इस वाक्य में जाता ये मुख्य क्रिया है। मैं की बात करेंगे तो ये सर्वनाम शब्द है, जबकि विद्यालय संज्ञा शब्द है। अगला क्वेश्चन, रमेश भोजन करके विद्यालय जाता है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? इस वाक्य में क्रिया की अगर बात करेंगे तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया। जब कर्ता कोई एक कार्य समाप्त करके तत्काल दूसरा कार्य प्रारंभ कर देता है तो जो पहली क्रिया होती है उसे पूर्वकालिक क्रिया कहा जाता है। और इसके पहचान की अगर बात करें तो कर अथवा करके लगा रहता है उस वाक्य में, तो वहां पर अधिकतर संभावना बनती है कि वो पूर्वकालिक क्रिया होगी। अगला क्वेश्चन, जिस समास में उत्तर पद प्रधान होता है वहां कौन सा समास होता है? समास में दो पद होते हैं, पूर्व पद और उत्तर पद। जिस समास में पूर्व पद प्रधान होता है वहां अव्ययी भाव समास होता है, लेकिन जहां उत्तर पद प्रधान होता है वहां पर तत्पुरुष समास होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन, नरेंद्र शब्द का संधि विच्छेद होगा। नरेंद्र शब्द के संधि विच्छेद की अगर बात करें तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, नर धन इंद्र, इस प्रकार इसका संधि विच्छेद होगा। संधि कुल तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। जिसमें स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। उन पांचों भेद की अगर बात कर लें तो जिसमें जिसमें दीर्घ संधि, वृद्ध संधि, यण संधि, गुण संधि और अयादि संधि, ये पांच प्रकार के स्वर संधि होती है। जिसमें नरेंद्र की अगर बात करेंगे तो इसमें गुण संधि हो जाएगी। अगला क्वेश्चन, रमेश पुस्तक पढ़ता है, वाक्य में कौन सा वाच्य है? हिंदी में वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कृतवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। तीन प्रकार के वाच्य होते हैं। बात करें इस वाक्य में वाच्य की, तो यहाँ पर ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, कृतवाच्य। रमेश पुस्तक पढ़ता है तो यहाँ पर कृतवाच्य हो जाएगा आंसर। जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है वो कृतवाच्य होता है। यहाँ पर रमेश पुस्तक पढ़ता है, यहाँ पर कर्ता की प्रधानता हो रही है, इसलिए ये कृतवाच्य हो जाएगा। निम्न में से स्मृति की रेखाएं किस रचनाकार की रचना है? स्मृति की रेखाएं ये रचना महादेवी वर्मा की है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। स्मृति की रेखाएं के साथ साथ बात करें गिल्लू, मेरा परिवार, यामा, ये सभी रचनाएं महादेवी वर्मा की हैं। अगला क्वेश्चन, सदैव शब्द में कौन सी संधि है? बात करें सदैव शब्द में संधि की तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, वृद्धि संधि। इसका संधि विच्छेद करें तो सदा धन एव, इस प्रकार इसका संधि विच्छेद होगा। बात करेंगे संधि की तो इसमें वृद्धि संधि है। अगला क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में स्पर्श व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला में स्पर्श व्यंजन वर्णों की संख्या की अगर बात करेंगे तो 25 हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट है। का से लेकर मा तक ये इसमें पांच वर्ग होते हैं, जिसके प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण होते हैं। इस प्रकार स्पर्श व्यंजन वर्णों की बात करेंगे तो कुल इनकी संख्या 25 होती है। हिंदी वर्णमाला में स्वर 11 होते हैं जबकि व्यंजन 33 होते हैं। कुल वर्णों की अगर बात करें तो बावन वर्ण होते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न में से पार्श्विक व्यंजन है। बात करें पार्श्विक व्यंजन की तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, ला। ला ये पार्श्विक व्यंजन वर्ण है। बात करें इन सभी के उच्चारण स्थान की तो टा वर्ण का उच्चारण स्थान मूर्धा होता है, या वर्ण का उच्चारण स्थान तालु होता है और दा वर्ण की अगर बात करें तो दा वर्ण का उच्चारण स्थान दंत होता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।